Hello folks, welcome to LoopLearnings और ये है वीडियो नंबर 26। हम बना रहे हैं payroll management system. I know I know थोड़ा सा डिले हो गया है और काफ़ी दिनों के बाद आ रहा हूँ वीडियो लेके। काफ़ी काम में बिजी रहा हूँ इसलिए नहीं आ सका। सो, हाँ, अब हम कंटिन्यू करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो में हम जो प्रीवियस हमने मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेशन दिया था कि कुछ बटन्स के पीछे आपने VBA कोडिंग करनी है और उनकी प्रूफ आई मीन उनके जो रिलेटेड डेटा है वो फेच करना है। उम्मीद करता हूँ आपने वो किया होगा। ऑफ कोर्स मैंने आपको सब बटन्स के पीछे कोड करके नहीं दिखाया क्योंकि <clears throat> ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि टाइम नहीं है। आ, इसलिए मैंने आपको आ, कुछ बटन्स के पीछे कोडिंग करके दिखा दी थी कि आप आ, उसमें खुद बजाते खुद आप चेंजेस कर सकें उस एग्जाम्पल को लेके। तो होपफुली आपने वो कर लिया होगा। अगर नहीं किया तो आप कर लें, इट्स फॉर लर्निंग पर्पस या आप प्रोडक्शन के लिए बना रहे हैं एप्लीकेशन तो आपके काम आएगी। और कुछ चेंजेस मैंने की हैं। फॉर एग्जांपल मैंने कुछ डेटा एंटर किया, आप देख सकते हैं मैंने चार एम्प्लॉयज़ ऐड किए हैं और यहाँ पे एक जो लिस्ट बॉक्स है मैंने वो डिलीट कर दिया क्योंकि वो उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। तो अगर आप फॉलो कर रहे हैं मेरे ट्यूटोरियल्स को तो आप भी प्लीज़ वो आई मीन इसको फॉलो कर लें, एक्सक्यूज़ मी, जैसा मैं आ, आपको दिखा रहा हूँ। सो, हमने करना क्या है इस वीडियो में? इस वीडियो में हम एक्चुअली इस वीडियो में हम पेरोल क्रिएट करेंगे, जो हमारा मेन मकसद है इस एप्लीकेशन को क्रिएट करने का कि हमने पेरोल क्रिएट करना है। एक और चीज़ आप नोटिस करेंगे कि ये देखें, मैं मैंने मतलब कोई भी बटन क्लिक कर रहा हूँ, ये जो लिस्ट बॉक्स है या टेक्स्ट बॉक्स है या ये जो बटन है ये वहाँ के वहाँ ही है, इनमें कोई चेंजेस नहीं आ रही। सो ये भी एक आ, आ, थोड़ी सी VBA कोडिंग के साथ हमने इसको सेटिंग करनी है और ये कोई प्रॉब्लम नहीं है बाय द वे, ये सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपने लॉजिक्स बिल्ड करनी है और वो लॉजिक्स जब बिल्ड करेंगे तो ये परफेक्टली परफॉर्म करेगा। ठीक है, सो, वो हम करते हैं और मेन मकसद हमारा वीडियो का है पेरोल क्रिएट करना है। पेरोल जो Form, इस बटन को मैं क्लिक करूं, इस लिस्ट बॉक्स में जो पेरोल्स हमने क्रिएट किए हुए हैं वो आ जाएं और हम आ, मतलब मुख्तलिफ महीनों के पेरोल क्रिएट कर सकें। तो ये हमने ये पर्पज़ है, ये हमने एक्टिविटी करनी है। लेकिन उससे पहले क्योंकि मैंने कुछ एम्प्लॉयज़ ऐड किए हैं, जैसा कि ये एम्प्लॉय तो पहले ही एडिट था और इसका कंपनसेशन ऑलरेडी क्रिएट हुआ है। सो मैं जल्दी से जाता हूँ, इसका मैंने क्रिएट किया था, इसका नहीं क्रिएट हुआ। ओके, सो इनका जो है वो हम क्रिएट कर लेते हैं। Create composition, create to, save, okay, ये हो गया। इसको भी हम कर लेते हैं create composition, let's say grade two, इनको भी दे देते हैं और ये हो गया। ठीक है, आप देख सकते हैं कि मैंने आपको ये मैंने दिखाया हुआ है कि ये कैसे ऑटोमेटिकली ये नंबर्स आ रहे हैं इस ड्रॉप डाउन को चूज़ करने से। आपने अगर ये वीडियो नहीं देखी तो इसी सीरीज़ में आप आ, कोई आ, जो वीडियो है वो देख ले। वीडियो नंबर मेरे ख्याल से स्टार्ट पहले टॉप टेन वीडियोस में ये वीडियो डेफिनेटली होगी। ठीक है, सो आप वो वीडियो भी आ, देख सकते हैं कि ये कैसे नंबर्स ऑटोमेटिकली आ रहे हैं। ओके, सो ये हमने जो कंपोजिशन है वो क्रिएट कर लिया just to verify. Okay, alright, ये भी हो गया कंपोजिशन क्रिएट, इसका कंपोजिशन भी क्रिएट हो गया, इसका तो ऑलरेडी था। Okay, so this is done. अब हम जा सकते हैं और अब हम मैनेज पेरोल पे जब मैं क्लिक करूं तो ये जो लिस्ट बॉक्स है, बटन और टेक्स्ट बॉक्स, ये गायब हो जाने चाहिए। जब मैं पेरोल पे क्लिक करूं तब ये दोबारा आने चाहिए और इनके ऊपर जो रिस्पेक्टिव इंफॉर्मेशन है वो आनी चाहिए। तो चलें उसके हम बंदोबस्त करते हैं। राइट क्लिक डिज़ाइन व्यू और यहाँ पे आके मैं मैनेज पेरोल बटन पे क्लिक करूँगा, इवेंट टैब, और यहाँ पे आऊँगा और आप देख सकते हैं कि आ, इसमें कुछ ऑलरेडी हमने कोडिंग की हुई है और इसमें कुछ चेंजेस करनी है। वो ये है कि me dot list dynamic dot visible is equal to false। ये लाइन ऑफ कोड क्या करेगा, इसको लिस्ट बॉक्स को गायब कर देगा, हाइड कर देगा जो ही हम किसी और बटन को क्लिक करेंगे तो। ठीक है, सो टी एक्स टी सर्च और बी टी एन क्रिएट इनको भी विजिबल फॉल्स करना है। So me dot T X T search dot visible is equal to false, me dot btn create dot visible is equal to false. Okay, so ये विजिबिलिटी uh, इनकी कब आनी चाहिए, जब हम इनमें से किसी बटन को, यानी कि सब मेन्यू में से कोई भी बटन क्लिक करेंगे तो तब ये जो कंट्रोल्स हैं वो विजिबल होने चाहिए, अदरवाइज ये कंट्रोल्स हाइड होने चाहिए। सिमिलरली uh, मैं ऐसा करूंगा इसके ऊपर भी। सो हम इसी को कॉपी कर लेते हैं और सब बटन्स जो हैं इनके पीछे ये हम तीन लाइन ऑफ कोड जो है वो uh, इसके अंदर ऑलरेडी लिस्ट डायनामिक नहीं, इनको फॉल्स होना चाहिए भाई। ओके, मैनेज अर्निंग्स, इसको मैं करूँ, ये सब में मैंने किया हुआ है, लेकिन I don't know why I kept it as false true visibility, लेकिन uh, ये फॉल्स होनी चाहिए, ठीक है। ट्रू uh, तब होगी जब हम सब मेन्यू में से किसी बटन को क्लिक करेंगे। तो अगर आपने मुझे फॉलो किया हुआ है और आपने ये ट्यूटोरियल्स फॉलो करके ये ऐप बनाई हुई है तो please make these changes. Okay, ऐसा होता है, it's not a big deal, ऐसा नहीं है कि मुझे पता नहीं है या हाँ, ऐसा होता है। और ये देखें मैं मैंने नोटिस नहीं किया, पहले ऑलरेडी कोड था इसमें तो मैंने वो डिलीट कर दिया है। मैनेज ऑर्गेनाइजेशन सेम हम इसमें जाएंगे, इसको हम करेंगे false false false. Okay alright, अब ये आ गया। अब इस बटन के पीछे, सो ये बटन है पेरोल का, ठीक है, पहला बटन इसमें आपको पता है ये डायनामिकली यूज हो रहे हैं, जैसे कि एम्प्लॉयज अर्निंग्स और कंपनसेशन, सैलरी चेंज, ये सारी इंफॉर्मेशन को फेच करने के लिए ये बटन को इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। अब I don't know ये डुप्लीकेशन क्यों है, मैं मे बी प्रैक्टिस कर रहा हूँ शायद वीडियो से पहले करनी पड़ती है, कोई गलती ना हो जाए। <laughs> ओके एनीवे, सो इसमें हम आएंगे और हम एक्चुअली फॉलो करेंगे पेरोल क्यू क्यूरी को और यहाँ से हम डेटा फेच करेंगे, क्योंकि हमें क्या चाहिए कि हम बेसिकली इसमें डेटा को फेच कर सके कि कौन से महीने के पेरोल और ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है। और अगर आपने क्यूरी बनानी नहीं सीखी तो वो भी बड़ी इजी है। आप एक्चुअली मैंने ये यहाँ पे गए क्रिएट बटन और यहाँ पे क्यूरीज में आके क्यूरी डिज़ाइन में गए और हमारे पास ये क्यूरी बिल्डर आ जाएगा और यहाँ पे हमने आके हमने राइट क्लिक करना है, शो टेबल करने हैं और यहाँ से जो हमने टेबल्स उठाने हैं, कौन कौन से table, payroll, fiscal year, fiscal month, और ये वाली इंफॉर्मेशन हमें चाहिए। आ, तो वो ऐसे ही सिंपल एक सेलेक्ट क्यूरी मैंने बनाई है और उसकी मदद से हमने ये इंफॉर्मेशन फेच कर लिया। अब इसमें कॉलम कितने हैं, one two three four, four column हैं और इनको हमने प्रेजेंट करना है इस लिस्ट बॉक्स पे। कब? जब इस बटन पे क्लिक किया जाए तब। Okay, so design, property sheet, dot dot dot, scroll down, और यहाँ पे आके मैं बजाय इसके कि मैं दोबारा कोड लिखूं, मैं इसी को कॉपी करता हूँ, लेकिन चेंजेस ऑफ कोर्स करनी पड़ेंगी। सो, इसमें आएगा पेरोल, आ, अच्छा इसमें ये मेन मेन्यू को हम रेफर कर रहे हैं, मेन मेन्यू, क्योंकि जब इस बटन को हम क्लिक करेंगे तो अगर मैं राइट साइड पे स्क्रॉल करूं तो आप देखिए दो टेक्स्ट बॉक्सेस हैं। सो एक है मेन मेन्यू, दूसरा है नाउ व्यूइंग। मेन मेन्यू में इंफॉर्मेशन तब आएगी जब हम कोई भी बटन मेन मेन्यू से क्लिक करेंगे, और जो नाउ व्यूइंग टेक्स्ट बॉक्स है उसमें इंफॉर्मेशन तब आएगी जब हम कोई भी बटन सब मेन्यू में से क्लिक करेंगे। तो ये आइडिया है, ठीक है। सो क्योंकि हम बटन वन को क्लिक कर रहे हैं तो इसमें जो T X T now viewing है इसमें वो इंफॉर्मेशन आ जानी चाहिए, तो वो भी हम ऐड करते हैं, me dot T X T now viewing dot value is equal to payroll. Actually ये जो लाइन ऑफ कोड है ये मुझे सब में इसमें ऐड करना चाहिए क्योंकि आ, इन इनमें हमने ऐड नहीं किया हुआ, ठीक है, for some reasons. Alright, okay, इसमें आके अर्निंग्स, ऑलराइट, ओके, ठीक है। सो ये हमने कर लिया। अच्छा, ये तो हमने कर लिया, लेकिन जो हमारी सेलेक्ट स्टेटमेंट है वो हमने चेंज करनी है। अब वो हमने कहाँ से इंफॉर्मेशन लेनी है, मैंने आपको ये क्यूरी बताई थी, इससे हमने इंफॉर्मेशन लेनी है। तो बेसिकली हमें सब डेटा चाहिए, सब कॉलम चाहिए और सारी रोज चाहिए। तो हम क्या सिंपली करेंगे कि सिंपल एक छोटा सा लाइन ऑफ कोड है, सेलेक्ट स्टार। स्टार का मतलब है कि जो कुछ भी इस क्यूरी या टेबल में है जिसको हम रेफर कर रहे हैं वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन फेच कर लो, ठीक है। फ्रॉम, फ्रॉम कहाँ से, payroll Q. So make sure कि आप स्पेलिंग करेक्ट स्पेल करें, क्योंकि अगर स्पेलिंग एक भी कैरेक्टर अल्फ़ाबेट रॉन्ग हो गया, इधर उधर हो गया, तो आपको एरर आ सकता है। इसमें कॉलम कितने हैं, चार कॉलम हैं। सो हम कॉलम काउंट चार कर देंगे और यहाँ पे हम जो कॉलम विड्थ हैं उनको भी हमने कम कर देना है। सो पहला कॉलम हमने देखना है, सो हम इसको 2.5 सेंटीमीटर कर देते हैं। 2.5, एक्चुअली 2.5 भी बहुत छोटा होगा, बट एनीवे चलेगा, इसमें कोई मसला नहीं है। ओके, सो ऑलराइट, सो ये हमारा चार कॉलम की आ, हो गई है width. Alright, so one two three four. Okay, अब हम इसको डिबग कर लेते हैं, कंपाइल, कोई एरर तो नहीं हुआ, इसको हम इधर करते हैं और अब हम जाते हैं Form व्यू। अब देखिएगा, जैसे फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल हम टेस्टिंग करते हैं कि ये जो लिस्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स और बटन, ये हाइड हो जाना चाहिए क्योंकि हमने इसमें सेटिंग की थी। अच्छा, एक चीज़ मैं करना भूल गया हूँ कि जब हम इन बटन्स को क्लिक करें तो ये विजिबल हो जानी चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं इसको मैंने क्लिक किया तो विजिबिलिटी नहीं हुई, तो ये हमने करनी है, ये करनी पड़ेगी। सो हम सिंपली इधर जाते हैं और यहाँ पे आके इस बट इसके ऊपर हम कर देते हैं me dot list dynamic dot visible is equal to true, me dot list uh, sorry me dot txt search dot visible is equal to true, me dot uh, btn create dot visible is equal to true. So हमने इसको ट्रू uh, कर देना है इसकी विजिबिलिटी को, ताकि जब भी हम क्लिक करें, सो अभी हम क्लिक करेंगे, बूम, अभी आपको नजर आ रहा है। अब मैं अगर इस पे क्लिक करूंगा तो ये गायब हो जाएगा। तो परफेक्ट। अगर आपने इसको नहीं सेटिंग की इसकी तो प्लीज़ आप ज़रूर कर लें, आ, क्योंकि ये बहुत बहुत ज़रूरी है। सो मैं पेरोल को क्लिक करता हूँ तो देखिए जो हमने कोडिंग की थी कि हमने ये इंफॉर्मेशन क्यूरी से उठानी है तो हमारे पास आ चुकी है। एक और चीज़ मैंने ये करनी है कि ये जो डबल क्लिक इसको मैं करूं तो मुझे पेरोल ओपन हो जाना चाहिए इसका, जो रिस्पेक्टिव मैंने रिकॉर्ड को क्लिक किया है, ठीक है। सो वो हम डबल क्लिक इवेंट लगाते हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया था प्रोफाइल में इधर आके मैं किसी भी एम्प्लॉय को क्लिक करूं तो उसके रिस्पेक्टिव इंफॉर्मेशन ओपन हो जाती है। इसी तरह हमने पेरोल का भी करना है। तो अभी मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं हो रहा, तो लिहाजा हमें आ, इसमें कोड लगाना पड़ेगा। सो इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ on double click event dot dot dot, और यहाँ पे आके हमने इसको कुछ इंस्ट्रक्शंस देनी है। इंस्ट्रक्शंस क्या देनी है? Else if me dot txt now viewing dot value is equal to um, क्या था, payroll, then do cmd dot open form। कौन सा Form ओपन करना चाहिए? लो जी, Form हम ओपन कर लेते हैं और Form का नाम है payroll f। ये Form हम payroll f, make sure कि आप payroll f, okay, and comma, और कॉमा के बाद कुछ भी नहीं देना इसमें, फिल्टर नेम में भी कुछ नहीं देना, वेयर कंडीशन इस्तेमाल करनी है। सो वेयर कंडीशन हम क्या इस्तेमाल करेंगे कि पेरोल आईडी, ये पेरोल आईडी नहीं है, ये पीआईडी है, इफ आई रिमेंबर करेक्टली। मैं आपको बता देता हूँ, दिखा देता हूँ कि मैं किसको रेफर कर रहा हूँ, इस फील्ड को मैं रेफर कर रहा हूँ, ठीक है। तो हम इसको सर्च कर रहे हैं PID equals, okay, Ampersand me dot list dynamic dot column zero. Okay, so बस आपने ये दो लाइन ऑफ कोड लिखने हैं तो आपका जो फंक्शन है वो क्रिएट हो जाएगा। तो अभी हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। अभी हम जाएंगे मैनेज Payroll, Payroll, और यहाँ पे आके हम देख सकते हैं। अब हम इसको टेस्ट करते हैं कि जो हमने कोड किया है उससे हमारा जो Payroll इंफॉर्मेशन है वो ओपन होती है कि नहीं। सो, पहले लाइन पे क्लिक करते हैं जो कि Payroll आईडी नंबर तीन है और फरवरी का है। डबल क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ओपन हो रहा है। फिर उसके बाद जनवरी का Payroll है, Payroll आईडी नंबर टू जनवरी, इसमें ऑलरेडी हमने इसको, मैंने इसको कंप्लीट कर दिया है। मैं इसको टेस्टिंग करना चाह रहा हूँ इस Form को कि ये मतलब सही तरह काम करता है कि नहीं। सो, लिहाजा उसमें कुछ चीज़ें मैंने चेक करनी है। फॉर एग्जांपल पहले टेस्टिंग हम ये करते हैं कि क्योंकि ये Form, ये स्टेटस ऑलरेडी कंप्लीटेड है, सो इसमें आ, कोई और Payroll क्रिएट नहीं होना चाहिए सेम महीने का, सेम ईयर का, ठीक है। सो मैं डबल क्लिक करूं, अगर तो ये सही काम करेगा तो फिर ये हमें एरर देगा, अदरवाइज ये Payroll क्रिएट कर देगा। सो डबल क्लिक करते हैं और ये सही काम नहीं कर रहा, लिहाजा हमें इस पे एक छोटा सा लाइन ऑफ कोड लिखना पड़ेगा, ठीक है। सो उसमें हम जाते हैं right click, design view, close, और यहाँ पे आएंगे डॉट डॉट डॉट। ओके, ये Form ओपन हो रहा है ऐड व्यू में, ऐड कंडीशन में, और यहाँ पे कंडीशन ये लगानी है कि अगर आ, ये जो okay, so if me dot status dot value is equal to completed um, और approved, approve होने के बाद भी कोई चेंजेस नहीं होनी चाहिए, correct. Me dot status dot value is equal to approved, then to cmd dot beep message box. Now this action cannot be performed as the payroll is either approved or completed. Okay, so ये business logics हैं मेरे ख्याल से, I'm sure. Um, ओके, इसमें जो टाइटल है वो हम इंफॉर्मेशन का दे देंगे। एल्स अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो फिर ये प्रोसीड करना चाहिए और यहाँ पे लास्ट में हम एंड इफ के साथ इसको क्लोज करेंगे। ओके, सो ये हमने डिबग किया, रन किया, सेव किया। ऑलराइट, अब हम चेक करते हैं दोबारा इसे। So double click, this action cannot be performed as the payroll is either approved or completed. Okay, so ये बिजनेस लॉजिक्स हैं, इनको हमें लगाना चाहिए। कंप्लीट बटन के पीछे मैं देखता हूँ कोडिंग क्या है। कंप्लीट बटन के पीछे एक चीज़ मैंने चेक करनी है। So if it is completed, uh, if it is new, okay, alright, this seems to be okay. Uh, एक और चीज़ चेक करनी है, वो मैंने ये नोटिस किया है कि जब Payroll क्रिएट होता है और uh, उसके बाद ये वाला लिस्ट बॉक्स अपडेट नहीं होता ऑटोमेटिकली, सो उसको भी हम कर लेते हैं। तो उसके लिए सिंपल एक ट्रिक है, हम जो Payroll लाइंस Form है इसको ओपन करते हैं और इसके ऑन क्लोज इवेंट पे एक छोटा सा लाइन ऑफ कोड हम ऐड करेंगे। ठीक है, एरर हैंडलिंग ले लें, ओके, और यहाँ पे कोड आएगा फॉर्म्स, कौन सा Form है, payroll F dot refresh, that's it, बस इतना सा काम है। तो अब ऑटोमेटिकली रिफ्रेश भी हो जाएगा Form, आ, हमारा मेन Form जब हम Payroll क्रिएट करेंगे। अच्छा, मैं एक और काम करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि Payroll लाइंस मैं डिलीट करता हूँ क्योंकि दोबारा टेस्टिंग करते हैं इसकी, और उसके बाद Payroll में जाएंगे और यहाँ पे आके जनवरी का जो है इसको भी हम कर, ओके, और इसको हम न्यू कर लेते हैं क्योंकि इसमें मैंने डेटा ऐड करना है। Alright, okay, so login, login क्या था, एम्प एक्स नहीं, लूप लर्निंग्स नहीं, लर्निंग्स, या ओके कूल। अब हम जाते हैं Payroll, Payroll पहले टैकल करते हैं जनवरी का Payroll और ऐड कर, ठीक है जी, देखा ये मैं बात कर रहा था।
ये मैं बात कर रहा था। अब देखा कितना नाइस एंड इजी आपका पेरोल क्रिएट हो रहा है। ओके, सेव ऑटोमेटिकली पहले से किया हुआ है, इसको हम अप्रूव कर लेते हैं। ऑलराइट, क्या है, Microsoft Access can't find the LBL name refer to in expression, इसलिए ये अप्रूव्ड बाय की इंफॉर्मेशन इसमें नहीं ऑटोमेटिकली कैप्चर हो रही। तो इसको भी हम देख लेते हैं और एक्चुअली यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि L B L, uh, sorry, it's T X T emp name ये आना चाहिए। ऑलराइट, सो इसमें हम देख लेते हैं अप्रूव के, uh, इसमें T X T emp name, अब इसको काम करना चाहिए। ऑलराइट, अब हम एक और काम करते हैं, just for the sake of testing, payroll में जाते हैं, अप्रूव्ड हम इसको भी हम न्यू कर देते हैं। ऑलराइट, अब हम दोबारा लॉग इन करते हैं, एम्प एक्स लर्निंग्स पासवर्ड है और पेरोल, पेरोल जनवरी अप्रूव, बूम। अब देखें आप कोई एरर नहीं आ रहा और एम्प्लॉय का नाम भी ऑटोमेटिकली फेच हो रहा है। परफेक्ट। अब हम इसको कंप्लीट कर देते हैं। Yes, payroll has been marked as completed. Great, एक महीने का पेरोल हो चुका। अब दूसरे महीने का, ओके, हाँ, हाँ, ऑलराइट, ओके, ये भी अप्रूव हो गया, भी कंप्लीट हो गया। ऑलराइट, अब एक और पेरोल क्रिएट करें। हम्म, अब पेरोल क्रिएट करने के लिए इस बटन के पीछे हमने कोडिंग करनी है, सो चलें वो भी कर लेते हैं। देखिए इसी तरह, इसी तरह आप सीखेंगे, आ, वन बाय वन स्टेप जो हैं उनको, आ, फॉलो करके। ओके, सो इसमें सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, me if, if me dot txt now viewing dot value is equal to payroll, then me, uh, sorry, do cmd dot open form, कौन सा form, payroll f, और add कंडीशन में ओपन होना चाहिए। एक और कर लेते हैं, else if me dot txt now viewing dot value is equal to employees, oops, Then do cmd dot open form m क्या नाम है, emp profile f, ठीक है, कॉमा कॉमा कॉमा, और इसको भी ऐड में ओपन होना चाहिए, ठीक है। सो ये हो गया हमारा कोड। दोबारा हम लॉगिन करते हैं। ये लाइव आपको मैं दिखा रहा हूँ कि आप कैसे आ, जब आप डेवलप करें एप्लीकेशन तो आप एक एक चीज़ को ऐसे टेस्ट करें ताकि आप या आपके कस्टमर को सफ़र ना करना पड़े। ओके, फिर वो आगे क्रिएट करते हैं, बूम एंड ऑलराइट, मार्च का करते हैं और सेव करते हैं इसको। हमारे पास एम्प्लॉयज़ की इंफॉर्मेशन आ गई और ओके ओके ऑलराइट, इसको भी हम टैकल कर लेते हैं। तो हुआ क्या है कि मैंने इमीडिएटली सेव करने के बाद मैंने Payroll क्रिएट किया है, तो उसने मुझे एरर दिया है कि जी ये नंबर का Payroll तो एग्जिस्ट नहीं करता, हालांकि क्रिएट हो चुका है। उसकी वजह ये होती है कि कुछ माइक्रो सेकंड्स चाहिए होते हैं डेटा को रिफ्रेश होने के लिए। सो हम इसको क्या करेंगे कि हम मैनुअली रिफ्रेश करेंगे डेटा को ताकि हमें वो एरर नहीं आए, ठीक है। सो इसको मैं क्लोज करता हूँ, यहाँ पे आते हैं और सेव डॉट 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 यहाँ पे आए और ओके इसको हम कर लेंगे मी डॉट रिफ्रेश। ये बड़ा ज़रूरी है, ये करना भी बहुत इम्पोर्टेंट है। ओके, अब एक काम करता हूँ, इसका जो चलो हम एक नया क्रिएट कर लेंगे दोबारा। सो एम्प एक्स लर्निंग्स और Payroll, Payroll मार्च, चलो इस क्रिएट कर देते हैं। ऑलराइट, कूल, ये हो रहा है, हो गया और कंप्लीट भी हो गया। अब मैं एक, एक और क्रिएट करूंगा बस, उसके बाद वीडियो ख़त्म करेंगे। और ये है जी अप्रैल का, सेव किया। ओके, देखिए अब वो एरर नहीं आया, ठीक है। Just matter of you know thinking कि ये एरर क्या था, क्यों आया है, मुझे क्या करना चाहिए, दैट्स इट।
इतना सा काम है, आप अगर ये करते रहेंगे तो आपको ये आराम से कोडिंग आ जाएगी। तो देख सकते हैं आप कि हमने Payroll क्रिएट कर लिया है, Payroll का Form क्रिएट कर लिया है, उसमें सारे Payroll की इंफॉर्मेशन ऐड कर दी है। अब जो नेक्स्ट स्टेज है वो ये है कि मैंने ऑफलाइन में मैं इसमें मैं क्या करूँगा कि 12 महीनों का यानी कि दिसंबर तक मैं इसका Payroll क्रिएट करूँगा। उसकी रीज़न ये है कि जो नेक्स्ट अपकमिंग सीरीज़ आ रही है उसमें हम क्यूरीज बनाएंगे, उसमें हम रिपोर्ट्स बनाएंगे, ठीक है। सो मैं इसको कंप्लीट करना चाहता हूँ इस एप्लीकेशन को, आ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे इतना मैं बिज़ी होता हूँ कि मुझे थोड़ा सा भी टाइम नहीं मिलता कि मैं ये इसके ऊपर आपको वीडियो बना के दिखा सकूँ। आज थोड़ा सा टाइम मिला, मैंने सोचा आपको इमीडिएटली एक छोटी सी वीडियो बना के दिखा सकूँ। एनीवे, उम्मीद करता हूँ आपने कुछ सीखा होगा। अगर नहीं भी सीखा तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो ज़रूर Like कर दें और शेयर करें दूसरों के साथ जो जिनको Access पसंद है या काम करते हैं ये सीखना चाहते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल का आइकन भी हिट कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye.